अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और वेल आइकन को भी ट्रैस करना ना भूलें ताकि जो भी अपकमिंग वीडियोस होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी तो start करते हैं before you read से can you name some desert areas in India and the world क्या आप कुछ इंडिया के वो वर्ड के जो हमारा बेस्व है बेस्व के कुछ ऐसे desert areas के name बता सकते हैं who do you think lives in such areas तुम्हारे बिचार से इन areas में कौन रहता है start करते हैं desert are the driest place on earth and sometimes go for months or even year without rain जो desert area होता है ठीक है जो marustal होता है वो earth पर सबसे सुखे places होते हैं driest place होते हैं और वहां कभी-कभी तो महीनों और सालों तक कोई बारिस ही नहीं होती but even the desert animals cannot survive without water or for long periods in the scorching sun so they have had to find different ways of coping with the harsh conditions लेकिन जो desert area होता है marustal होता है उसके जो भी animals होते हैं वो बिना पानी के तो जीवित नहीं रह सकते हैं survive नहीं कर सकते हैं फिर वो क्या करते हैं जो एक्तम से scorching sun वाली जो धूप होती है जुलसने वाली धूप उससे लंबे समय तक बचे नहीं रह सकते क्या करते हैं क्या करते हैं क्या करते हैं अपने लिए कुछ ऐसे तरीके निकाल लेते हैं निकाल लेते हैं different ways of coping with the harsh condition उस condition से बचने के लिए और एक्जाम्पल में हम देख सकते हैं कि गर्विल है यहां पर गर्विल में माउस लाइक डिजर्ट बिद लॉंग हिंड लैग्स तो गर्विल क्या करते हैं यहां पर गर्विल क्या करते हैं दिन का जादा तर समय अपना जो गर्मी की बज़े से किसमें बिताता है ठंडे अंडर्ग्राउंड जब रोज होती है उनमें बिताता है पूरा टाइम घुजाता है उसमें जब तक कि जो नमी की बूंदे हैं उसके मूं में न पहुंच जाएं परन प्ररोग्रावा तरह खेंजा है क्याएं घुजाते हैं और कोने प्रियस्तान होता में पूरे समुदर की तरह मिट्टी के टीले वने हो defensive रोक्य नतलाब प्त्राव मैं घुजाएं तरह मारिक्री और और कि थ और हैं जोरे हो कोई पबली मिनस होते हैं इस्टौनी मिनस पथर जो चोटी चोटी जाडियां इधर ऊगी होते हैं कहीं पर क्या होते हैं जो इस्प्रिंग सीजन आ जाता है बसंत रितू जब आ जाती है तो उसमें रंग ब्रंगे कलरफुल floppers इधर उद्धर sprinkled करे हुई दिखाई देते हैं मनदब बिखरे हुई दिखाई देते हैं There are more than 2300 different kinds of snakes around the world ranging from just 15 centimeters long to more than 11 meters World में, पुरे संसार में 2300 से भी जादा अलग-अलग तरह के साफ है Kinds of snakes around the world पूरे संसार में और जिनकी मदब जो ranging है जो लंबाई है वो from just 15 centimeters long to more than 11 meters 15 centimeters लेकर 11 meters से भी जादा होती है और most snakes are quite harmless कुछ snakes जो होते हैं वो बहुत जादा मदब सांत होता है वो harm नहीं पहुचाते किसी को भी but there are a few that are so poisonous they can kill a human being with just one wife और कुछ ऐसे होते हैं जो कि भौत ही जादा मतब भौत उन्हें पॉजिन भरा होता है ठीक है पॉजिनस वाले होते हैं जहरीले होते हैं और वो एक वार काट ले तो जो भी इंसान होता है न उसकी जिन्दगी नहीं रह सकती वो मर जाएगा human being is just one wife एक वार काटने से ही मर जाएगा most snakes lay eggs but there are many which give worth to their young जादा तर जो साप होते हैं वो अंडे देते हैं और अलगल मतलब कुछ अनेक ऐसे भी साप होते हैं जो कि बच्चों को जन देते हैं ठीक है दोनों तरह के साप होते हैं अदर क्या करते हैं पर अनेक अपने बच्चों को जन देते हैं इन ड्राय रॉकी डेजर्स आफ अमेरिका लिफ्स आ राधर एविल लुकिंग इसनेक बिदब वेरी बैड रेपिटिशन अमरिका में जो सूखे एकदम से डेजर्स रॉकी पत्रीले जो मरुस्तल बने हुए है तीक है उसमें एक ऐसा मतलब डेंजर्स स्नेक है जो कि बहुत ज़्यादा इविल है बहुत ज़्यादा बुरा है जो बहुत ही ज़्यादा बैड रेपिटिशन उसकी अपनी एक बुरी तरीकी की रेपिटिशन है मदब वो अच्छा नहीं है वो बदनाम हो चुका है इट्स फ्राइटनिंग रिटर can be heard as far as 30 meters away and it can strike with high lightning speed वो डराबने तरीके से एकदम से मदब कैसी आवाज निकलता है खडखड की आवाज पैदा करता है और जैसे 30 meter की दूरी तक सुना जा सकता है इतनी तेज वो साउंड करता है उसको बोलते हैं रिटल स्नेक और वो मदब इतनी तेज चलता है जैसे lightning speed से जैसे बिजली की गती दौरती है न एकदम से उस तरह से और वो एकदम से तनी तेज काट भी सकता है जो रिटल स्नेक होता है वो बहुत ही ज्यादा lightning speed में इस बिजली की गती से दौर कर काट सकता है बर्दा रिटल स्नेक और रिटलर एस इस सम्टाइम्स कॉल्ट प्रेफर तो एवोईट पीपल इफिट पॉसिवली कैन पर जो रिटल स्नेक होता है वो उसको रिटलर भी बोला जाता है कभी-कभी प्रेफर तो एवोईट पीपल इफिट पॉसिवल कैन और वो कभी-कभी लोगों को मनलब क्या करता है अवोईट भी करता है कि जो लोग होते है न उनसे बचना चाता है इट होड्स इस तेल अपराइट एंड रिटल डएंड वेनवर इट इस डिश्टर्व और वो क्या करता है अपनी पूच को जो उसकी टेल उते है न उसको ऊपर उठाकर उसके जो भी उसका मतब जो एक हिस्सा होता है नीचे का एंड पोईंट जो होता है उससे पहुत ही ज़्यादा आवाज करता है, disturbance क्रियेट करता है, बहुत आवाज करता है, in the hope that the integer will go away, इसलिए करता है कि integer means होता है, घुस पैठिया, उसको लगता है कि कोई मतलब मेरी एरिया में घुस आया है, इस आसा से, however, if its warning are ignored, and it feels threatened, it will coil ready to write, और फिर वो क्या करता है, वो सोचता है कि अगर उसकी warning को जब चेताबनी दे रहा होता है, यह इस तरह से करके, आवाज करके, सोर करके इतनी तेज़-देश से, तो अगर कोई इसको ignore करता है, तो फिर वो इसलिए तयार हो जाता है, एक धमकी की तरह लेता है, त्रेटेंड लेता है, और चेताबनी देने के बाद, कि अब क्या हो ज़ता है, इट वो कॉल ready to write, वो कॉल की तरह ready हो जाता है, अपने आपको घुमाका जैसे कॉल में हो जाता है, और फिर काटने के लिए तयार हो जाता है वर दर रेडलर इसल्फ गैनाट हीर द नॉइस इट्स ओन टेल मेक्स लेकिन जो रेडलर होते हैं जो रेडलर स्नेक्स होते हैं वो मालब अपनी जो पूच से वो सोड निकलता है बहुत ज़दा उसको नहीं सुन पाते हैं जैसे कि और स्नेक्स होते हैं जितने और स्नेक्स होते हैं वो भी नहीं सुन पाते हैं कि वो क्या सुनते हैं वाइब्रेशन को सुनते हैं जो ग्राउंड पर वाइब्रेशन होता है जमीन पर उसको सुनकर महसूस करते हैं If a person walks nearby, the snakes can feel the movement. अगर कोई परसन उधर से गुचर रहा होता है, तो उसकी वाइबरेशन को फील करके कि वो मुमेंट कर रहा है, तब वो समझ जाते हैं. But if the same person were to shout, it would not hear a thing. अगर कोई ब्यक्ति उसके पास जाकर सोर मचाए, तो साप नहीं सुन पाते हैं. रिटल स्नेक और वेरी कॉमन और वाइबरेशन इनिमल्स लिविंग कॉमन, लिविंग राइट एक्रोस अमेरिकन कांटिनेंट फ्रॉम कैना टू एर्जेंटिना, यह जो रिटल स्नेक होता हैं, वो मदब क्या होते हैं, आप वेरी कॉमन, अट्वाइबरेशन अनिमल्स हर जगा पाय जाते हैं, कॉमन है यह, वाइबरेशन प्रॉम्स है, मदब हर जगा पाय जाते हैं, बिस्त्रित हैं, लिविंग राइट अर्मेरिकन कॉंटिनेंट, कहाँ कहाँ पर रहते हैं, अमेरिकन कॉंटिनेंट पर, फ्रॉम कैनेडा टू अर्जेंटिना, कैनेडा से लेकर, अर्जेंटिना तक पाय जाते हैं, यह तरह तरह की मंदब जो भी अनिमल्स होता है, उनको खा लेते हैं, जैसे की चूहे हो गए, जा सकता हैं, फिर गिल्हार यहां हो गई, फिर थे अपने सिकार सोचाल को पीए, फिर सब्साल की से बहन सतते हैं, लए मिद इस्नेक्ती होते है और जर्ट सते हैं जर्ट .. सांप का जार्ट जर्ट लिए मेंटी होता है जार्ट जर्ट सीनेक्तं सैं गझाए है दूसरी सॉप क्या ताहन है निर्ट से स्छान पल सत्त में से टक जाते हैं few snakes have to eat more than once a bee can some कुछ ही मतब साप ऐसे कुछ मतब साप ऐसे होते हैं कि एक सप्ता में एक बार ही खाना जरूरी समझते हैं उसको अपनी food को लेना समझते हैं ठीक है a bee can some such as larger python जैसे की कुछ larger python हो गए अजगर है कि वो क्या करते हैं can survive for a year or more without eating वो तो एक साल से भी जादा हो जाता है उनको बिना खाए पिए और वो survive कर जाते हैं मतलब जीबित रह सकते हैं बिना खाए तो बाता है mongos mongos like to hunt together but they always keep a look out for dangerous predators nearby जो mongos होते हैं नेवले जो होते हैं वो एक पूरे group में जो उनका समू होता है उसमें ही सिकार करना पसंद करते हैं और वो हमे एक दम से प्रिडेटर सा जाते हैं ना तो उन पर नजर भी रखते हैं पोकिंग दियर नोजेस इंटु होस ओवर टरनिंग रॉक्स बिदियर पाउज और स्क्रेचिंग देग्राउंड विदियर साफ क्लोज वैंडेट मॉंगूस और वेरी एम्यूजिंग एनिमल्स तो व पुलट पुलट करते हैं और फिर जमीन को अपने पहने पहने जो उनके नाखुन होते हैं और उनसे ख्रोचते हैं और फिर पुरा जो उनका समू होता है नेवला जो होता है यह मंगूस जो होते हैं और वेरी अम्यूजिंग एनिमल्स देखने में बहुत ही अम्यूजिंग लगते हैं, amazing means होते हैं, रोचक लगना, अच्छे लगते हैं, a common sight in many parts of Africa, अफरीका के अलग-अलग हिसों में, they travel in groups of about 22 forests, for beetles, millipeds and other small creatures, ये मतब ऐसी हैं, चोकि आम दिखने वाले हैं, ये जो म्योंगूज हैं, लगवक ये 20 का एनका एक जुन्ड रहता है, उसमें ही निकलते हैं, ये के ट्रेबल करते हैं, पूरे 20 के group में, और ये मतब, forest for beetles, और ये बीटल नाम के कीट, जो होते हैं, कीडे, उन पर जो छोटे-छोटे millipeds and other small creatures, चोटे-चोटे-चोटे-चोटे जो भी जीव होते हैं, उनकी खोज करते हैं, उनको ढूंते हैं, पूरे एक group में, ये लाइक टू हन्ट तुगेदर, keeping in touch, whenever they go out of sight, behind rocks और bushes, by twittering and calling, अगो क्या करते हैं, वो जुन्ड में सिकार करते हैं, ये तो मैंने आपको बता दिया, वो एक साथ पूरे group में ही निकलते हैं, पुरा मदब अपना group बनाके, एक साथ, और जब कभी वो मतलब चटान हो, या फिर जाडियों के पीछे, अपनी नजर दोडाते हैं, तो वो एक दूसरे के मतलब, बिल्कुल उसमें आजाते हैं, संपर्क में आजाते हैं, वेनेवर दे गो आउट ऑफ साइट, अगर एक दूसरे के नजर से बच जाते हैं, बहाइंड रॉक और विससे जाडियों के पीछे, या फिर रॉक के पीछे होते हैं, तो वो किस तरह से बुलाते हैं, एक आवाज निकालते हैं, ट्विटरिंग की बुलाने के दिए, एक दूसरे को पकारते हैं, Twitter करके, चीचीचीचीची आवाज करते हैं, तो उसे वो पहचान जाते हैं, कि हाँ, ये आवाज लगा रहे हो, फिर वो नमान से भाग जाते हैं, Always on the, look out for danger, hawks, eagles and the larger snakes, they want one another, with a special alarm, call if they spot anything suspicious, खत्रों से बचने के लिए वह हमेसा प्लकुल ही मतलब एक तमसे सच्चीत रहता है ना जैसे हमेसा ही सच्चीत रहना होता है कि हमारे पास खत्रा आने वाला है किस किस चीज से हौक से एगल से या फिर दे वन वन अनदर विद इस पेशल आलाम जब फिर कैस क्या हो गया कोई बड़े साफ हो गए जो बड़े-बड़े स्नेक्स होते हैं लार्ज स्नेक्स हो गए उनसे बचने के लिए एक दूसरे को मतलब खत्रे से आगा कर देते हैं इस पेसल अलाम करके एक आवाज निकालते हैं जिससे कि सब जो भी और अधर बंगूस होता है ना वो सचेत हो जात जो फेमस फोर बिंग अवर टुकिल स्नेक्स विदाओ गेटिंग हट थेंसल्फ और नेबली जो होते हैं वो सपो को मानने में एकदम से भूत ही ज़दा फेमस होते हैं इस चीज के लिए पिरसेद्ध हो गए वो गेटिंग हट थेंसल्फ और अपने आपको चोट नहीं पह उनकी प्रितिक्रिया होती है इतनी तेज होती है कि वो हरवार साप के बार से बच जाते हैं देख कंटिनियूली मेक अशेंस ऑफ देमसेल्स अंटिल आफर वाइल वें दा इसनेक्स गेट स्टायवड देख लिए इन फो दा किल और वो साप को हमेसा मतार परिशान करते रह साप फिर वो उसे मार ने के लिए जपट पड़ते हैं जो मॉंगुज ओते हैं और सबी नोग्या मॉंगूस होती हैम अलाना आप जने नेमू बच्चों के लिए बच्चों को लगवक एक ही समय पर जर्म देती है रही है, पुरा समय किसी मतलब पुरानी से इंध की तर्माइट उनकी है, कोई एक ऐसा होता है होलो लोग होता है लक्री अगरा का जो तीला अगरा बोल सकते हैं खोकला पेड़ हो गया उसके तनहीं के अंदर मंदर पालती है अपने बच्चों को वेन मोस्ट अफ दा अडल्स आर आउट लुकिंग फॉर फूड जो उनमें से एक दो जो नेवले होते संद। वो खाने के लिए बाहर निकल जाते हैं वन और टू में शृट जी रूप में पीचह रह जाते हैं जब तक किYAN डूसरे रात में आराम के लिए आराम ना कर रहे हैं इसके लिए लोट नहीं आते हैं तब तब तक वो खड़े ही रहते हैं excell支持 दूसरे रात में तब तक वो खड़े रहते हैं, गार्ड बन कर, Another animal, which lives in the desert, is the camel, Camels were first domesticated by people many thousand of years ago, एक और जीब ऐसा है, जो कि मरुसल में रहता है, ठीक है, रेगिस्तान में रहता है, वो क्या है, उंट, ठीक है, उंट सबसे पहले, क्या हुआ था, हजारों साल पहले, लोगों ने पालतू बनाया था, उंट को, In the wild, Camels usually live in a small group of up to 30 animals, और ये जो जंगल में उंट होता है, वो मतब कम से कम 30 के उसमें होता है, रेंज में, 30 animals, मतब एक पूरे जुंड में रहता है, छोटे से एक जुंड बनाके उसमें, Camels have long, saggy winter coats to keep warm and a sorter, tidier coats in the summer to keep cool, और उंटों के लंबे, बड़े-बड़े, रोईदार सर्दियों के कोट होता है, एक तरह से, ठीक है, अपने, क्या होता है, की वर्म, अपने आपको मतब बचाने के लिए सर्दी से, कोट की टाइप होता है, जो उन्हें गर्म रखते हैं, ठीक है, जी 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 कोट सोते हैं, summer to keep cool, जिनसे वो गर्मियों में ठंडे रखने के लिए होता है, वो उनकी कोट जोते हैं, ये गर्मियों में ठंडे रह सकें, इसलिए, अथास्टी कैमल can drink as much as 30 gallon of water, that's about 500 full glasses in just 10 minutes, एक प्यासा जो उन्ट होता है, वो 30 gallon तक पानी पी सकता है, लगबर 500 पूरे ग्लास भरके, किवल 10 मिन्टों में पी जाता है, normally, however, it gets all the moisture it needs from desert plants, and can survive for up to 10 months without drinking any water at all, पर आम तोर पर क्या होता है, उसे अपनी मतर्ब जरूरत का सारा पानी, कहां से मिलता है, रेगिस्तानी पौदों से ही मिलता है, जो उन्ट होता है, तीक है, वो 10 महीन तक बिना पानी पी जीवित रह सकता है, जो कैमल होता है, वो बिना पानी के रह सकता है, कितने महीन तक? 10 मन्थ तक, ठीक है, शर्वाइब कर सकता है, without water, आपको याद रखना है, there are two different kinds of camel, अब यहाँ पे two different kinds of camel आ गए, उट कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, one known as the dremodary, has only a single hump, एक जिनका एक ही मन्दब कूबर होता है, जो hump होते हैं, वो एक ही होता है, और दूसरे होते हैं, the other is called a bacterian camel and has two humps, एक होते हैं, जिनके दो कूबर होते हैं, ठीक है, बेक्टरियन camel होते हैं and has two hump, उनके दो कूबर होते हैं, the humps help the animal to survive in the desert by acting as storage containers, but they don't store water, as many people wrongly believe they are full of fat, यह जो कूबर होते हैं, इस animal के, वो मरुस्तल में जीवित रहने में मदद देते हैं, जो रेगिस्तान होता है, वहाँ पर उनकी, उनको help करने में, मतलब help करते हैं, animals के लिए, इनके लिए, camel के लिए, जो इनके हम्प होते हैं, यह उनके एक तरह से क्या होते हैं, storage container होते हैं, मतलब भंडारण होते हैं, पूरी तरह से हर चीज इनके इसमें store करके रखी जा सकती है, लेकिन इनमें पानी नहीं रह सकता, जेक है, but they don't store water, पानी store नहीं कर सकते हैं यह इसमें, As many people wrongly believe, जैसे कि दोसरे लोग है न, एक तरह से उनकी गलत धारना बनी हुई है, गलत सोच है कि इसमें जो इनके हम्प होते हैं, उसमें पानी रहता है, ऐसा नहीं है, they are full of fat, यह पूरी तरह से चर्बी से भरे होते हैं, This fat nourishes the camels when food is scarce, और यह चर्बी होती है, उन्हें जीवित रखती है, जब कर भी भुजन की कमी होती है, तो उनको उस चीज से मदद मिलती है, If they have nothing to eat for several days, their hums shrink as the fat is used up, अगर उन्हें कई दिनों तक खाने को कुछ भी नहीं मिले, तो उनका जो कूबर होता है, वो सुकर जाता है, क्योंकि उनमें जो भरी जो fat होती है, वो कम होती जाती है, There are many other ways in which camels are adapted to desert life, कई और भी तरीके भी हैं, जो उन्ट को रेगिस्तानी जीवन की अनुखूल बनाते हैं, Their mouths are so tough that even the soft thorn cannot pierce through, उनके इतने hard होते हैं, कि जो नुकीले काटे भी हैं उनके छेद नहीं कर सकते, इतने tough होते हैं, साफ थौंज होते हैं एक दम नुकी ले जो थौंस होते हैं ना काटेदार विछ भी यू के नोट पायर स्थरू तो उससे भी उनके माउथ में ना छेद नहीं हो सकता तो यह हमारा कम्प्लीट हो गया चैप्टर इफ यू लाइक दिस वीडियो सेयर सब्सक्राइब कमेंट ल अब टो पर दो प्रस्वेल इकन थूख जो रखे प्ति प्रस्वेल इकन थैंक यू